अलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग आप सब लोग बगवान की कृपा से बहुत अच्छे होंगे और अच्छे बने लगे आज फिर मैं एक वीडियो लेके आई हूँ आज मैं वीडियो लेके आई हूँ आलू हाँ आलू जादा कर लोगों को पसंद होते हैं बहुत कम लोग होते हैं जिनने पहससे हैं आज मैं एक आलू की ऐसे चीज बना के दिखाऊंगी आपको movements आप आलू रखने तो आप साल आम जोा अ ऑनडु आप लोग कैस्स भा लें मैं आपको दिखाऊंगी उसको उबाल के और किस तरीके से उसे सुखाए जाते हैं और फिर उसके बाद सूखने के बाद दो तिन दिन दूप में अच्छे से उसे सुखा लीजिए फिर सुखाने के बाद आप उसको बनाईए और बनाने की रेसिपी भी मैं आपको बताऊंग अले चलिए मेरे किचिन में मैं दिखाऊंगी चलके फिर आपको ट्राइ करिएगा चलिए ठावी बेदी ची यह मैंने आली वाल के रखे हुए है छील के छील के थोड़ी हवा लग जाए थोड़े ठंडे हो जाते हैं तो बनाने में आसानी रहती है कि फोते हैं फोट यह तवासी अहले है उत्त और थ्यार्ग करें if उस्मण्य तोड़ास दोड़े करती है कि इवायों त्वाई पिर आसके प्रोड़ करके लिए विसे लगवोगा डोड़ दिकानी बहुती है दो या तीन दिन जब तक सोख है हुआ है कि ठंदे हैं असलिए आसामी से कर ले रहे हैं गरम ने करें रहे हुआ झाल झाल पास पास कर दीजे दोड़ा यह ऐसे तोड़ने दी फाइदा हो जाता है साली मताले इसके अंदर चले जाते हैं यह आप सारा काम नीजय कर देजिए च्छाओं में और बस थाली ले जाएए छट पे दोप में रख दीजिए और इसे सूखने दीजिए और एक बार इसको पलट ना है ऐसे करके जाएए दूप में आराम से एक बार पलट दीजिए बस फिर आपके आलू यह सूख के तयार हो जाएंगे इन्हें साल उसाल रखके खाईए और यह दूसरी थाली उसमें रख लेते हैं अगया के थे अगया के वह से लोग काट के बनाते हैं उबाल के फूर काट के तच्छा तुछ पाद नहीं आता कि वी मसाले पूरे अंदर हो जाते हैं मसाली चलिए दूप में रख देते हैं आवाज आ रही है आप कमझ देजिए आपके आलू फूर चुके हैं अच्टे से आवाज जाईए और इनकी मज़ेदा सब्जी बनाईए सब्जी की में रेसिपी में एक दिन डालूँगी वह देखिये गया इसे कुछ नहीं कोई इसमें रोकेट साइज नहीं बनाने का बस इसे बिगोईए दो तिन घंटे और फिर उसके बाद जैसे नौर्मार आलू बनात अब मज़ेदार है न ये रेसिपी घर पे बनाईए ये आपके याँ बहुत सारे आलू आ गए हो हम लोग जल्दी जल्दी खाते हैं इसलिए खराब ना हो नहीं करिए आप ऐसा बस ऐसे ही उबाल के सुखा लिजे और आप साल बर दो साल तक मज़े से खाईए बस तीन चा कैसी लगे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है यूस्फुल लगती है है तो प्लीज इसे शेयर करिए अपने परिवार में अपने दोस्तों को कि उनको भी अच्छी अच्छी जानकारी मिलिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल का नाम है विंदास मोनिका लाइव थैंक यू फो वाचिंग आपका दिन शुब रहे और रात मस्त रहे